आजकल आप देख रहे हैं लोकल के लिए वोकल वोकल फॉर लोकल इसके साथ ही लोकल फॉर दिवाली इसके मंत्र को इसकी गुंज चारों तरफ अब सुनाई देने लगी है मेरा बनारस के लोगों से भी और देशवाश्यों से भी मेरा कहना है लोकल फॉर दिवाली को खुब प्रमोट करें खुब प्रचार करें हर एक व्यक्ति जब गर्व के साथ लोकल सामान खड़ी देगा लोकल की चर्चा करेगा लोकल प्रोड़क का गवरव करेगा नए नए लोगों तक ये बात पहुँचाएगा कि हमारे लोकल प्रोड़क कितने अच्छे हैं कितने शांदार है किस तरह हमारी पहचान है तो ये बातें दूर दूर तक जाएगी इससे स्थानिय पहचान तो मजबुत होगी ही जो लोक इन सामानों को बनाते हैं उनकी दिवाली भी और रोशन हो जाएगी इसलिए मैं देश वास्यों को दिवाली की पुर्व बार बार आग्रह करता हूं कि हम लोकल के लिए आग्रही बने हर कोई भोकल बने लोकल के लिए दिवाली बनाएं लोकल के साथ आप देखिए पूरी अर्थ ववस्ता में एक नई चेतना आजाएगी नई जाना आजाएगी वो चीजें जिसमें मेरे देश वासी के पसीने की महक हो जो चीजें मेरे देश के नवजवानों की बुद्धी शक्ति का परिचायक हो वो चीजें जो मेरे देश के अनेक परिवारों को नए उमंग और उत्सा के साथ नए संकल पर लेकर के अपने कारे का विस्तार करने की ताकत देती है उन सब के लिए एक हिंदुस्तानी के नापे मेरे देश वासियों के प्रति मेरा कर्तव्य बनता है मेरे देश की हर चीज के लिए मेरा कमिट्मेंट बनता है आईए इसी भावना के साथ लोकल के लिए वोकल बने दिवाली लोकल से बनाए और सिरफ दिये नहीं बनना कुछ लोकों को दरड़ता है लोकल मतलब दिया ले लो नई भाई हर चीज हर चीज कोई ऐसी चीज हो जो बिलकुर हमारे देश में बनना संभवी नहीं है हम जुरूर बाहर से लेना पड़ेगा मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आपके घर में बाहर से कोई चीज पहले लाई हुए उसको फैंक दो गंगा जी में बहा दो जी नहीं मैं ऐसे नहीं कहता मैं इतना ही चाहता हूँ मेरे देश के लोग जो पसीना वहा रहे हैं मेरे देश के नौजवान जो अपने बुद्धी, शक्ती, सामर्थ से कुछ नो कुछ नए करने की कोशिश कर रहे हैं उनकी उंगली पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनका हाथ पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनकी चीजे लेते हैं, उनका होसला बुलंध हो जाता है आप देखिए, देखते ही देखते विश्वास से भरा हुआ एक नया पूरा वर्ग तयार हो जाएगा जो हिंदुस्तान को नई उन्चाईयों पर ले जाने के लिए एक नई शक्ति के रुप में जूड़ जाएगा और इसलिए मैं आज फिर से एक बार मेरे काशी वासियों से जब बात कर रहा हूँ तब दिवाली की शुपकामनाओं के साथ साथ काशी से जब मैंने मांगा जो मांगा काशी ने जी भरकर के मुझे दिया है खुले मन से दिया है लेकिन मैंने मेरे लिए न कभी मांगा है न मुझे कुछ जरूरत रहे ऐसा आपने कुछ बाकी ही नहीं रखा है लेकिन मैं काशी के हर प्रोड़क्त के लिए घरगर बात पहुंचाने का प्यास करता हूँ, मेरे देश की हर चीज को ये मोका मिले, यही मेरा आग्रह है.